जय हिंद दोस्तों, इकोनॉमिक्स के इंफ्रास्ट्रक्चर चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है greenfield project and brownfield project. आपने अक्सर सुना होगा कि यह Greenfield project है और यह brownfield project है। तो क्या होता है Greenfield project और क्या होता है brownfield project, डिटेल से एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Greenfield project क्या होता है। तो Greenfield project यानी ग्रीनफील्ड परियोजना का अर्थ ऐसी परियोजना से है जिसमें किसी पूर्व कार्य या परियोजना का अनुसरण नहीं किया जाता है। अवसंरचना में अप्रयुक्त भूमि पर तैयार किया जाने वाली परियोजना जिसमें मौजूदा संरचना को फिर से तैयार करने या ध्वस्त करने की आवश्यकता नहीं होती है, उसे Greenfield project कहा जाता है। ऐसी परियोजना, एक सिंपल वे में आप समझो कि ऐसी परियोजना जो नई परियोजना हो, बिल्कुल जो बिल्कुल खाली ज़मीन पे बना हो, जो परती लैंड पे बना हो, उसे Greenfield project कहा जाता है। जैसे मान लो एक स्कूल के एग्जाम्पल में देकर आपको समझाता हूँ। जैसे एक स्कूल है, मान लो सरकार ने घोषणा किया कि एक स्कूल बनेगी, नई स्कूल बनेगी पूरी तरह से। तो जो नया पूरा स्कूल बनेगा, हर एक बाउंड्री उसका बनेगा फिर से, हर एक दीवार फिर से बनेगा, हर एक क्लास उसका फिर से बनेगा, तो वो आपको Greenfield project हो गया, राइट। दूसरी तरफ मान लो स्कूल का मरम्मत करके उसको नया करने की अगर परियोजना है, स्कूल की मरम्मत करके उसको नया किया जाए, या स्कूल में जो है मान लेते हैं कि दो या तीन क्लास को बढ़ा दिया जाए, तो उस परियोजना को कहा गया है brownfield project. तो सिंपल एज ए सिंपल आप ये समझो कि जहां कोई भी परियोजना एग्जिस्ट नहीं करती थी, जो पूरी तरह से परती लैंड पे बना है, जो पूरी तरह से खाली ज़मीन पे बना है, उसे कहा गया Greenfield project. अब एक एग्जाम्पल देखो, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी ने सिक्किम में पाक्योंग एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। तो पाक्योंग एयरपोर्ट जो बना था, सिक्किम में कोई भी एयरपोर्ट नहीं था, तो सिक्किम में पहला एयरपोर्ट बना है। पूरी तरह से ये Greenfield project है, क्योंकि नया नया एयरपोर्ट है, पूरी तरह से नई लैंड पे यह एयरपोर्ट बना है, सिक्किम का पहला एयरपोर्ट है ये। पाक्योंग एयरपोर्ट जो है 2018 में, सितंबर 2018 में हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ने उद्घाटन किया। तो यह क्या है, एक Greenfield project है। अब देखो brownfield project के बारे में भी मैंने बता दिया आपको कि जैसे मान लो कि कोई परियोजना एग्जिस्ट करती थी पहले से, उसके बाद उसको निर्माण किया जाता है फिर से, उसको तोड़ के फिर से निर्माण किया जाता है, या उसके किसी पार्ट को कुछ जोड़ा जाता है, तो ऐसे परियोजना को कहा गया है brownfield project. मान लेते हैं कि एक स्कूल है और उस स्कूल के अगर इसको तोड़ के फिर से निर्माण किया गया या इस स्कूल में कुछ नए क्लास को जोड़ा गया, तो उसे brownfield project कहा गया। अब जैसे एयरपोर्ट का मैंने एग्जाम्पल लिया कि पाक्योंग एयरपोर्ट जो सिक्किम में अवस्थित है वो एक Greenfield project है। इसी तरह से चंडीगढ़ एयरपोर्ट जो है इसका पुनर्निर्माण किया गया, राइट, उसको तोड़ करके पुनर्निर्माण किया गया, कुछ पार्ट को तोड़ा गया है, तो इसे कहा गया है brownfield project.
इसी तरह से सिटी के वाइज भी आप देख सकते हो, जैसे गुजरात में गिफ्ट सिटी की स्थापना हुई जी I F T, एक पूरी की पूरी नई सिटी बनी है, तो इसको कहा गया है Greenfield project, पूरा का पूरा नया सिटी बना। और मान लो सिटी को तोड़ करके या एक नया सिटी को बसाया जाए या मान लो सिटी को एक, थोड़ा एक्सटेंड कर दिया जाए, राइट, तो उसे कहा जाएगा brownfield project. जैसे दिल्ली के, दिल्ली को थोड़ा एक्सटेंड किया जा रहा है, उसी तरह से पटना के पार्ट को एक्सटेंड किया जा रहा, तो ऐसा नहीं कि पटना पूरा नया बसाया जा रहा, ऐसा नहीं है। तो इसलिए जो गिफ्ट सिटी होगा, जो गुजरात का सिटी होगा, उसे कहा जाएगा Greenfield project. और अगर सिटी में कुछ मरम्मत हो रहा है या नए सिटी को फिर से रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है तो उसको कह सकते हैं आप brownfield project. तो मैंने सिंपल लेवल से एक स्कूल के माध्यम से मैंने आपको समझाने का कोशिश किया है, एक एयरपोर्ट के माध्यम से मैंने आपको समझाने का कोशिश किया है कि Greenfield project क्या होता है, brownfield project क्या होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आएगी कि Greenfield project वैसा प्रोजेक्ट होता है जहाँ कुछ भी नहीं था, वहाँ पे एक नए प्रोजेक्ट का निर्माण करके कार्य किया जा रहा है, उसे Greenfield project कहा गया। और जहाँ पे कुछ परियोजना पहले से एग्जिस्ट कर रही थी उस परियोजना को तोड़ करके या रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, उसे brownfield project कहा जाता है। चलिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.